कि हालो एवरीवान येश दिस इस सोविन सर बहुत-बहुत स्वागत आपका इस बहुत ही खुप सुरत से लेक्चर में तो भाई एकलव्य बैच 3.0 आ चुके हैं आपके सामने जल्दी से जो बचे यहां पर जुड़े हैं दमाकेदार तरीके से आजाओ भाई और दूसरों क को भी बता दो कि यहां पर MST CT के लिए जो कोर्स चल रहा है हमारा एकलव्य 3.0 उसके अंदर आज पॉलिमर का दूसरा लेक्चर है और आज हम कुछ MCQ भी करने वाले बड़े बढ़ियां बढ़ियां वाले ठीक है तो फना पर पहले जूड़ जो मज़ा आने वाला एकदम होने वाला है सारे बच्चों से रिक्वेस्ट है जल्दी से जूड़ जाओ यार फड़ा फड़िक दमा जाओ लास्ट लेक्च्चर में हमने पूरा का पूरा क्लासिक खदम कर दिया था और आज हम बात करने वाले हैं नेचरल रबर और उसके बाद हम बहुत सारे पॉलिमर देखो जड़ा देख लिया जाए ऐसा तो नहीं कि चैट येस क्या बात है अच्छेट यहां पर चल रहा है लेप एक मज़रा यहां पर चैट रूग गया है थोड़ा सा मुझे लगा चैट क्यों नहीं आ रहा है चला मैं रिफरिश करना हम हलका साथ यह ओके नाव परफेक्ट है नाव परफेक्ट है अच्छली चैट जोए न चैट रूग गया था बच्छे तो मुझे समझे लिए अंसर देरों कि नहीं देरों चलिए तो अगर आप पहली बार आए इस चैनल के ऊपर आपको बता दूब कि यह चैनल पूरी तरह से डेटिकेड़ है आपको 11 12 की कैमेस्ट्री के लिए जहां पर हम 11 12 सब्सक्राइब तो हमारा हो चुका है यह पॉलिमर चल रहा है चौथा चैप्टर चल रहा है मजा आने वाला एकदम ठीक है चलिए शुरू करते हैं लेकिन उससे पहले अगर कोई बच्चा यह सोच रहे है यह सर मुझे आपसे डेटिकेड़ तरीके से पढ़ाई करवान मतलब डेटिकेडर होना चीए डिस्ट्रक्शन नहीं होना चीए सिस्टमाटिक होनी चाहिए ठीक है तो वह चीज़े भी हमारे एप के उपर अवली बरहे है मतलब अलब अलब चैमिस्ट्री एक आप है जि इसमें टॉपर स्बैच एक बहुत ही हाईली वैल्यूबल कोर्स है मैं यह इतना जोर देखे क्यों बोल रहा है उसके पीछी रीजन है क्योंकि टॉपर स्बैच जो है पहला तो प्राइस के वज़े से बहुत हाईली वैल्यूबल है कि मात्र वन फोल डबल लाइन का यह अम आप से लिए लास्ट मंत रिविजन से जो की बोड एक्जाम के लिए रहेगी तो यह बोड वाला जो कंसेटर नवाई यह अभी भी चल रहा है हमारे तीन चेप्टर का डिविजन हो भी गया है आज तीसरा चेप्र मैंने खतम किया मजा आरा एक दम धमाल तरही के से फिर प मतलब आपको मॉक्टेश की जो हम सीरीज लॉंच करेंगे उसके लापको अलग से पे नहीं करना है आपको इसी में फिरी मिल जाएगा साथ में बोड के बाद एक बहुत जबर्दस रिविजन कोर्स आएगा में से सीटी आप यह क्रैस कोर्स भी आपके लिए एक दम फ्री रहेगा मतलब आप सोच सकते हो कि जो बच्चे को पैसा लेने मतलो एक बार नहीं पढ़ाते हैं हम उन्हीं बच्चों को दो दो बर पढ़ाएंगे में सीटी आप अन्दाजान लागा साथिके मैं क्या बोल रहा हूं मैंदब एमसी सीटी लोगना एक बार पनाने से कतर आत एक बार भी मेरा नहीं हो पाएगा पढ़ा कि आते हैं लोग बोलते हैं चलो एमसी को सॉल करो गरो कंटेर नहीं पढ़ाएंगे यह सारी चीजा आपको मात्र पंद्रसों क्या मूंट में होने वाली है chemistry के लिए से भी दो दो बार सो चलो आप ठीक है yes चलेगा चले ये आगे बढ़ते चैप्रा का नाम पॉलीमर इंट्रोरक्षोंन डू आपलीमर केमेश्ट्री इंट्रॉडक्षों टू पॉलीमर पॉलीमर इंट्रोड़क्शन डूपॉलीमर के मिश्टी दिमाग चलाओ मजा आज आज आपको इदो अगर मैं इंट्रोड़क्शन अपॉली में स्टीक बात करो तो आज मैं बात करने वाला हूँ नेचुरल रबर की बात करूंगा पूरा का पूरा क्लासिफिशन हमारा हो चुका था नेचुरल रबर जो होता है इसमें मोनोमर क्या होता है पहला क्वेश्चन नेचुरल रबर का मोनोमर क्या होता है नो डाउट नेचुरल रबर आपको इलस्टिक होता है ठीक है इलस्टिक होता है यह यह इलस्टिक प्रपर्टी दिखाता है बट मोनोमर क्या होता है तो CH CH3 ध्यान से देखो फिर यहां पर CH double bond CH2 इसको हम बोलते हैं टू मिधाइल ब्यूटा 1,3 डाइएन यह चीजे हमको देखने के लिए मिलती है आइसोप्रीन और नेच्रल रबर को हम कहीं नहीं एक और नाम से बोल सकते हैं पॉली आईसोप्रीन क्या बोलेंगे पॉली आईसोप्रीन क्यों सर क्योंकि यह आईसोप्रीन का ही बुलते ना कि पॉलीमर है पॉलीमर आईशन होता है तो अगर मुझे बनाना हुआ तो मैं कैसे बना सकता हूं देखो यहां पर तो मैं बना सकता हूं कि है रिसी कपन को बार बॉन द सी यहां पे लिए si a spannend左右 इसका हमने क्या कर दिए शाल फार जैसे हम कर दिया जीस इ sparkling बार बार repeat हो कर लिए यह यह से भाइब कर दोगी सिनग पहले जाएगी डबल यह ऐसा बन जाएगा दी रहा है और इसको हम बोलेंगे पाउली आई सोपरीट इसको हम क्या बोलेंगे पाउली आई्सोपरीं अब पाली पाउली आई सपुरीण की भी खास बात क्या है कि ये सिसने जलीकाट थीशे अपलेंगा थिस्व différentes और लेंगे 100 1,4 और पॉली आई सोप्रीन तो यह अपने दिमाग में सेट कर लेना यह सी सुवर्जन दिखाता है क्या यह पूरा से दिखाता है यह इसमें ट्रांस जरा भी नहीं आता है और यह एलास्टिक नेचर का होता है समझ में आया कोई दिक्कत यह पॉली आई सप्रीम फ्रम क्लोरोप अगर होता यहां पर कुछ टौपिक लेने वाला हूँ जैसे की पोलिफिन क्या होता है हइं डेंसिटी क्या होता है यह चीजह मान沒有 कि रीघिक पर देखता है यह अपो चलून की 열 देखो जाना ध्यान से, LDP, low density polythene क्या होता है, तो हम ऐसा मानते हैं कि low density polythene जो होता है, low density polythene, low density polymer, इसके अंदर सबसे पहले समयना है कि ये branched polymer होता है, सबसे important चीजिए, ये branched polymer होता है, क्या होता है, branched polymer होता है, और ये बहुत हलका माना जाता है, या बहुत ज्यादा soft गर्म करने पर ये mild हो जाएगा, इसलिए इसको हम बोलते कि ऐसी चीज़े बनाने के लिए यूज करते हैं, जो काफी, बोलते ने कि soft तरीके से रहे, जैसे twice हो गया, ठीक है, packaging bags हो गया है, तो इन सब चीजों को बनाने या दखना, तो यहाँ पर हम traces of oxygen लेते हैं, हलका सा, और peroxide के presence में, इसको हम near about 300 से 350 Kelvin के आसपत अगर हमने हीट किया, ठीक है, 1000 से 2000 atmospheric pressure में, तो हमको by default क्या मिल जाएगा, low density polythene मिल सकता है, low density polythene हमको मिल जाएगा, क्या ये बास समझ भाए, चेकर जल्दी से, चेकर कोई दि चेकरो बच्चे, टेमर्चर और ज्यादा लगा है कि कम लगेगा, देख लग बज़राप, ये सकोई डाउट है, ये से चेकरो ज़राप, वही कन्फूजन, कहीं पर भी, किसी को भी, टेमर्चर जादा है, नेक्ष्ट वाले में टेमर्चर कम हो जाएगा, तो दो होते हमारे पास, और हजार से दो हजार एटमसफरिक प्रेशर लगेगा, ठीक है, ये भी अपने दिमाग में सेट करना, येस, डन, चेक कर लो, ये एथीन से बन गया, लड़ीप, अब इसमें आपको फिजिकलर प्रॉपईर्टी जिसके लिए इस आप यही बोलेगी कि ये के मिली का उता है बच्छा आनका सा इनट होगा, लेकिन एच्टीप के सामने ज्यादा इनट नहीं रहेगा, एच्टीप ज़्यादा हाड होता है, ज्यादा टॉप होता है, तो उसके टफने जादा होती है तो इसके तफने सो लिसी कम रहती है सही बाद है यह एक बार कैने जरुरीक्षिन समझाद एक्जाम में है चप्टर 12 बच्चे कैने जरुपनिक लेना आप सिंपल एकदम मेरे यूटूब पर जाओ और वापके निजरु दिख लेक बर कैने जरुशन मेने करा क दिख लो जरुब यह कैसर यह इथीन इबाई यह क्या है एथीन अभी अच्ष एयाँ पर अब लेने वाले एच़ डीपी हच़ डीपी क्या होता है sir तो है तो एचटीपी का मतलब हाइड इंसीटी polythene तो सर हाइड इंशी दिपॉलिदीन क्या होता है तो हाइड लिनियर चेंड है ओ माइग यह बाग काफी इंपॉलिन इन भाई यह लीनियर पॉलिमर माना जाता है यह लीनियर पॉलिमर मना जाता है तो इसको बनाते समयना हम एक स्पेसिफिक कैटलिस्ट भी यूस करते हैं तो अगर मेरे पास एथीन है करवन करवन डबल बॉन के साथ में एंटाइमस तो इसको बनाने के लिए हम स्पेसिफिक क्या यूज्ट करेंगे कैट यूज करते हैं और वो जो कैट लिस्ट हम यूज करेंगे वह हम यहां पर यूज भी करने वाले एक बड़ा स्पेसिफिक न सेवन एट्माइब रेशार तो सर्ञार आंसर क्या बन जाएगा आपका इस तरह से एच डी पी एच डी पी बन गया यह आप एच डी पी का होगा मोर्ट अफर मोर्ट फ्रॉंगर मुस्त मुर्स स्टीफर दैन ल्डी पी केमिकली नण बहुत ज़्यादा होगा高 compared to LDP जिग्लर ने टा कै्ट्लिस्ट होता है तो सर्य कैटलिस्ट बहुत ज्यादा है पुछो मत बहुत ज्यादा इंपॉर्ट्ट अगर शिफ्ट में आ रहा है पेपर तो कन फाम है दो शुब्र में तो यही पूछेगा पहला कंदिशन एज़ी पेमें कोंसा केटिस उस रहेंगे टिक मां करेंगे जिलने तर दूसरा जिगलेट का फॉर्मुला क्या होता है तो दो जगा पे पेपर आपको आउड हो रहा है ट्राय इथाइल अलूमीनियूम प्लस टायटेनियम क्लोराइड इसको ही बोलते हैं जिगलर नेट्टा इसको जिगलर नेट्टा बोलते हैं क्या यह बात समझ में आई क्या यह बात एकदम बढ़ियां से दिमाग की नसों में जाके बैठ गया कोई कन्फूजन नहीं है किस गुखल से जवाब मोरत अपनेस एकदम सही बच्चे यह इस कोई दिक्कत कोई डाउट यह स्काबल रहाई क्वेशन तेरा चालू होता थावाट्र रेंगा लिए क्या वाथ है यह सैविग मोर्त अपनेस यह सब चे कोई दिक्कत अब हम बात करेंगे सारी के सारे आपर डि पीवी सी पीवी सी किसी का भी मोनोमर एक्जाम में आ सकता हमें नहीं पता किसका मोनोमर पूछा जा सकता है मोनोमर किसी का भी आ सकता है CH2 double bond CH आगे CL लगा दो एरो पे पॉली मेराजिशन आप लेना है तो आप ले सकते हैं पैर ऑफ साइड ठीक है बट वो इतना इंपोर्टन फिलाल नहीं है बोड बोड के लिए इंपोर्टन हो सकता है यहां पर बस आपको पता होना चाहिए क्या बन रहा है वो इंपोर्टन आइल लो राईड लास्ट पे जाएंगे तुसका यूजर्ट भी मिलेगा आपको लाश्ट पेज़ पे इसका यूजर्ट भी दिया हुआ है दिनेग्स्ट है नेग्स्ट है और लॉन देखते चलो और लॉन का एक और नाम क्या होता है बोलो पॉली एक्रीलो नाइट्रिल को और क्या होता है Sir? पॉली विनाइल सायनाईड ये सब इसी औरहिए चलेगा जयो कि वुल सबसीतविशन में युच क्या जाताया वुल मतलब इन रहे बंटन होताया ना जो गर्म कपने बनाने के जूम कॉटन यूजह करते हैं तो अगर माकट में यहीं मिन रही है तो हम ऒखेल से बनाते हैं घखंट बत देन Sullky नागे खेल है तरिल नाइं टिलिस को वोहते हैं इत मांन मैं क्या है आक रिलो नाइटरील कहीं कहीं में बोलते हैं कि यह विनाइल साइनाइल है क्या है यह विनाइल साइनाइल बोलेंगे क्या बोलेंगे विनाइल साइनाइल यह सर अब क्या किया मैंने इसका एंटाइम लेलिया पॉलीमराइजेशन कर दिया क्या कर दिया मैने पॉलीमराइजेशन कर दिया ठीक है अ आगे पीछे बॉंड दिखा दो यह बन जागा आपके लिए पॉली एक्रिलो नाइट्रिल कहीं कहीं पर पी ए एन के नाम से जानते हैं और लॉन तो बाई डिफॉल्ट होता है यूज कहा करते हैं तो बस यह हाइलाइट करके रख लो फूल सब्सिट्ट्यूट के रूप में कि ऊब सब्सिट्ट्यूट के रूप में इसको हम जनरली देखते हैं कोई डाउट है कहीं पर भी मजा आरहाए एक्दम यह कोई कंफ्यूज्जुजन कई पर भी अ बोलो बो बोलो बहलो सब्सक्राइब टारीब सब्सक्राइब अब अगर मैं आपको लोगा वरी तो मौनमर आफ देस क्योंकि क्वेशन जनली वैसे हैं क्लासिफेशन को पर जो बहुत लिमिटेड आया हुआ है प्लांट इनिमल और सब के उपर जादा करके वेशन टेरिली और सब के मौनमर उनके यूजर उनके प्रॉपर पुछा गया है अब मैंने पढ़ाया ही नहीं है आप क्या बोलेंगे अरे सर ये कहां से डाल रहे हो है वो अलग बात आपने बोड में किया होगा ता आप अंसर दे पाएंगे लेकिन मजा नहीं आएगा जो बच्चे ड्रॉपर है या जो देखकर लेक्च्चर देखकर अंसर देना चाहते है आया सोज में येस मुझे केमिस्ट्री जा रिया और बेस्ट बच्चे बहुत अच्छा है चलेगा वह दिक्कत चलो और या रखना है कि इस चप्टर में टेश्ट को कि रिडिंग मस्ट है मस्ट है लेक्ट्र देखने के बाद भी आपको टेश्ट बुक पढ़ना ही है ब प्राइं पैन बनाने के लिए ठीक है इनका यूज करते हैं लेकिन इसके अलावा कुछ और भी ऐसे चीज़े दिए जो साइद बुक में रहेगा और आपने ध्यान ने तो गया हाथ से इसलिए वह पढ़ना काफी ज्यादा जरूरी है चलेगा आया सोज में फॉस्ट लेक् इसको एंड टाइम ले लो नाम आएगा टेट्रा फ्लोरो इथिलीन टेट्रा फ्लोरो इथिलीन का हमने कर दिया पॉलीमराजेशन टेट्रा फ्लोरो इथिलीन का हमने कर दिया पॉलीमराजेशन टेट्रा फ्लोरो इथिलीन का हमने क्या कर दिया भाई पॉलीमराशन कर दिय तब हमको आंसर क्या मिल जाएगा सी एफ टू सिंगल बॉंड सी एफ टू इस तरह से मिल जाएगा एंड इस बिकम्स यहां पर एन लगा दो इसको बुलेंगे पॉली टेट्रा फ्लोरो इथलीन पी टी एफ ए ऐसा हो जाएगा जिसको हम टेफलोन के नाम से जानते हैं जिसको हम टेफलोन के नम से जानते है दुनिया तो मुझे इसी नाम से जानती है तो एसे ही दुनिया तो इक टैफ आंaj pr ш know ऑनती है see of bonding other by seef bond is strong hence hins it is जो चैमिकल रजिस्टेंट इसलिए यह केमिकल रजिस्टेंट होता है मतब केमिकल आइसके पर कुछ खास फरक नहीं पढ़ने वाला है ऐसा निक भाई केमिकल आगिरिका तो एक खराब जागा नहीं इसलिए इसका यूजम करते हैं बहुत जगा पे एक्सपरिमेंट जो होते बस फोडो बैटके अब दिक्कत नहीं होनी चाहिए चलेगा कोई confusion कहीं पर भी किसी को भी साथ साथ लेकर चल सकते हैं साथ साथ लेकर चल सकते हैं यह कंटेन हो रहा है सर का चलू मैं भी दिख ली तो क्या इसके अंदर कैसे करना है next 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 अगला कंसेट क्या है याद करो नायलॉन 6 फाइबर का एक बहुत बढ़िया एक्जामपल तो सर कैसे करेंगे यहां पर लेलिया मैंने एक कंपाउंड लेता हूं जिसका नाम है कैप्रोल एक्टम छी एच टू छी एच टू छी एच टू छी एच टू यह बन जागा एक दो तीन चार पांच है इसको अंपने संत्रों करेंग एक सी लाव क्या एक प्रन E Chall york से लुझत है क्यों क्यों कुक्त की यह फंक्टिन रू पा जोले गोला बोलेंगे यह बीटा यह अगमा यह फ्लोह इन जूल एक से लोंग चलेख़ क्या करेंगग इसका हम पालीमिरलไश्च करेंगे क्या कर दिया हमने पॉली मैंशन कर दिया इन प्रेजिंस ऑफ वोटर जैसे हमने इसके अंदर पॉलिमेशन कर दिया बॉन यापर तूटेगा येस और ये टूट कर ये एंट टाइम लेते हम लो ये टूट कर आपको इस तरह से बनाएगा सी डबल बॉन्ड ओ यहां से फॉलो करते हैं जो सर्जिकल स्ट्रेक्टर सोते हैं मतब कि जो ऑपर सिंगे जो इसका यूज करते हैं तो यह सब चीजे बनागा करते बच्चे इसका यूज करते हैं कोई दिक्कत कोई डाउट कहीं पर भी किसी को भी येस चलो कि तो पब्लीक क्या बुल भाई यहां पर देख लेते हैं यह चलो यहां पर क्या भाई संग मेंज बुल रहें कि सरे लिवन क्या स्टेटों मैंटर कम खथम कर होगे और किसी दुसरे चले नाम मतले बच्चे वहां तो चालू भी नहीं यहां पर तो मैं पढ़ाई भी रव चले यहां पर कोई दिक्क्त है नाइलॉन 6 11th का जो बैच है बच्चे बहुत कोई ने पढ़ा रहें फैक्ट के मिस्टी तो कोई ने पढ़ा रहा है तो हमारे जो टीम रहे कि वहीं 11 की बैच पना रही है लोगों क्या लगता है 11 मतलब टाइम पास 11 मतलब टाइम पास तो मतलब क्यों आदिन 11 में तो हम क्यों मरें हम क्यों अपना घंटा बरबाद करें चलो ट्वल्ट का चालो करते हैं ठीक है अगर आपको 11 यहां पर मिल रहा है न तो इस चनल के हिज्जत करो यह नहीं कि तुम किसी और का यहां पार नाम डालो या यह करो वो करो टीक है तो एक इक डिक और में देग्टन की सबाइस चलो आगे बढ़े है आगे बड़े खरेव दिकक्यट ओरी किसी दो बी कोई कोई कांफिये नहीं बच्छे क्या बोल रहा ह ه?, है युक्त र। झालड है। कांफ से ग्रलास मां नहीं आ रहा है? पहला क्वस्चन Übera येस कंण से क्लास में नहीं आ रहा रहा आप क्लास लेवन। do nhi वह हो एम्चसीट में आ रहा है? कहां पर नहीं आ रहा है उसकी बात करते हैं ठीक है चलो आगे बड़ें ओके तो यह आपके लिए नाइलों 6 हो गया कोई दिक्कत है कि यह याद अगना है कि इसको सर नाइलों 6 नाम क्यों दिया है ऐसे चोटे मुटे कुशन एंट्रेस में आते हैं तो बिकाउज आफ नमबर ओफ कारबन तो यहां पर जो नमबर ओफ कारबन होते हैं वह 6 होते हैं ठीक है इसलिए इसका नाम नाइलों 6 आया हुआ है कोई कन्फूजिन अब आते हैं नाइलों 6,6 पर अब आते हैं नाइलों 6,6 पर ध्यान से देखो नाइलोन 6,6 सर नाइलोन 6,6 में क्या होगा तो यहाँ पर दो मोनोमर लेने वाले हैं और दोनों के अंदर 6-6 कारबन होने वाला है इसमें से एक मोनोमर रहेगा मेरे पास हेक्जामिथलीन डाय अमाइन जो कि ऐसा दिखता है इसको बोलेंगे हेक्जा CH2 को बोलते हैं मिथलीन हेक्जामिथलीन और इसको बोलेंगे डाय अमाइन तो नाम आगया हेक्जामिथलीन डाय अमाइन सर और क्या और इसके अंदर हम मिलाएंगे ADPIC ACID नाम सुना है ADPIC ACID ADPIC ACID देख लें बच्चे इसको बोलते हैं ADPIC ACID कोई confusion कहीं पर भी किसी को भी YES क्या बोल रहा है बच्चे कुनी तरी क्या बोल रहा है भाई क्या बोल रहा है यह बच्चा कुनी तरी क्या एक मांच ज़रा कुछ बोल रहेगा एक मिंड बच्चे चलो कुणी तोरे मैसे इसको लिख रहा है बच्छा पता नहीं यह बच्छे बिल्कुल करेंगे यार बिल्कुल करेंगे बस आप बन्या से प्रैक्टिस करो इसका ना मोगा एड़ी, पिक, A- fen अब देख बच्छे हां पर जैसा इन दोनों मिलाएंगे तो इसका जो H है वो इसके पास चला गया इसका H इसके पास चला गया तो sir बच्छे ड़ा क्या बंजाएगा nylon salt क्या बंजाएगा नाइलोन सॉल्ड बन जाएगा क्या बन जाएगा बच्छे नाइलोन सॉल्ड देखा यहां पर नाइलोन सॉल्ड बन जाएगा नह थी प्लस इसको हम बोलेंगे नाइलोन सॉल्ड अब इसका मैं करने वाला हूँ पॉलिमराजेशन अब जाना आप दिमाग चलाओ कैसे होगा आप दिमाग चलाओ कैसे होगा फटा फटाफट जल्दी से फटाफट दिमाग चलाओ कैसे होगा मेरे भाई कि अग्या कि अग्या कि अग्या कि अग्या कि यह आवाजारी बच्चे आवाजारी सबने किया क्या भाई ओ मेरे भाई आपको मैंने काम दिया था कुछ नहीं कि अग्या कि अग्या कि अग्या भूलो नाइलाउन सॉल्ट सर क्या करेंगे इसके अंदर आपने क्या बोला करने कि लाब को तो नहीं समझ रहा है अरे बच्चे प्लस माइनच करना है यहां से दो एच निकाल यहां से एक ओ निकाल फिर यह अज से दो एच निकाल लूह से में समझ में क्ोभा हें ताकि तुम्हें पढ़ते समय न्दम यह क्या बचा एन एच आगे क्या बचेगा सी डबल बॉंड ओ आगे बच गया छी एच टू कितनी बार चार बार फिर का आएगा सी डबल बॉंड ओ मतलब इस तरह से बन जाएगा नायलॉन 6,6 बोलो समझ में आया बोलो समझ में आया येस कोई दिक्रत कोई डाउट कहीं पर भी किसी को भी चीज़ एक्दम आसान हो गई कि नहीं बोलो तो ये सर इतना सब लिखना पड़ेगा मैं आपको बाता दो एक बार पीपर में आया थाना मालू में आपको ने ये कंपोनेंट ये दिया तो बुला तो नालों सॉल कौन सा बनेगा आप ट्रस्ट करो इतना कंफिजन रहता ओप्शन में क्योंकि अगर आपने सही से बनाया नहीं न क्योंकि कभी क्या होता मालू में ये वाला पार्ट आगे रख दिया है ये वाला पार पीछे रख दिया है आपको लेक्षर भेटी तो ने दो बढ़ां गए ठीक है और डिफॉल्ट और ज्यादा लेंगे अधो लेक्छर और प्लस पीछे से रिवीजन बैच भी रहेगा तो आपको केमस्ट्री आप दिन में दो बर पढ़ेंगे मेर से समाई टॉपर बैच मे दिन में दो बार चेमेस्ट पीड़ टास्क ड्रॉप लग रहे है आप एक दम तो भाई जुड जाओ जूड जाओ आरम आरम में तो बोड होता है एक लब में सीटी ओर यह टॉपर में सीटी तो जूड जाओ जगा पे जहां कहीं भी आ सकते हो आजाओ इस क्या एंजिरिंग में प्रॉबम होगी इतना ज्यादा नहीं बचलिंग में इतना ज्यादा सेलबस नीए चेमिस्टी गांसे इंजिरिंग करेंगे उसके बडिपेंट अगर आपका कोडिंग वोडिंग अच्छा है तो आप आई याले फिल्ट में जाओ आपका ड्रॉइं समझ में अब-अब-अब-अब-अब क्या करना है सर अब क्या बच गया वोत बता ओ तो अब जैना कुछ बाहर और कटनले लेरे जो सेटीक लेंपाऊन और उसा है वोडेल पर नहीं करता है था मैने заг प्लास्टिक अब्यस प्लास्टिक कैसे बनाते हैं सर यह क्या है यह मतलब एक्रिलो नाइट्रिल अच्छे से दिमाग में सेट कर लो यह भी पूछा गया है कि भई एक्रिलों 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 प्लास्टिक का फुल फॉर्म क्या है एक्रिलों नाइट्रिल ब नुमर मुझ प्याद होने चाहिए प्लास्टिक सब को एन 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 टाइम ले लिया एन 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 और सब का मैंने क्या कर दिया पॉली मराजेशन कर दिया तो मतलब आप बोलने माले हो कि एक्रिलो नाइट्रिल प्लस ब्यूटादाइन प्लस स्ट्रीन जो है जब इन सब को मिलाउंगा फीज क्या है पीस्टम की टॉपर बैच के पीजिए पाच जार के अंदर आजाएगी फीज फाइप तजन के अंदर आपको फीज आ जाएगी ठीके चलेगा बोले आपका करोंगे चाहिए बोलो एकलो कियो यह क्या थे एकलोन इट्रिलल क्यों आपको एकलड स्थिक प्लास्टिक प्लास्टिक पता था ओनाचेम फूल फोर्म क्या एक्लो नाइट्रिडल ना मीड है धरिट भीर दॉल किसे मुटे हैं बूल टाइन इसको बूल टा Dyn इसको बूल हो insane जब इसको मिलाएंगे नो जो चीज बनते हैं न भाई बस उसको याद ही रख लो आप लो लगा तर अटेश करते जाओ डबल सिंगल सिंगल डबल के रूप में यह दिख रहा हैं सिंगल बॉन च्छ टू डबल सिंगल बॉन दिख रहा हैं सिंगल बॉन बॉल यह बात समझ में आई नाम क्या है सर अब्स प्लास्टिक सब्सक्राइब दुसरें इसका यूज़ करते फूड पैकेजिंग पेपर के लिए तो फूड पैकिंग के लिए जो हम पेपर यूज़ करते आपने देखा होगा ऐलमनियों फॉयल जोटा है जन्र कुछे के में बहुत बढ़िया तरीके से हमें बढुद्णा कवर हो रहा है सिल्बस कितना कवर हुए है दिखर मैं बहुत किसी Desktop न recaво कर HU कर दिया है ठीक है 3 chapters मैंने स Giving कर हुण है येस प्टिया कोई और किसीओं एकड़ सब्सक्राइえ नेक्स्ट नेक्स्ट क्या है सर तो अगर मैं आपको बोलोक या बात दिरे-दिरे राइवा लिए थिरे डेलीन प्राइव क्या होता है तेने का विए श्रा हम कैंभाई डेकराउं इसको तेर इस तरह से चीजों में यूज क्या जाता है यह सब आपको आपको सीखना चाहिए तभी आपको मज़ा आने वाल है तभी आपको ऐसा लगे का रहा है मुझे सवाज मैं आ रहा है तो टेरलीन में क्या करें गया गरेंगे बड़ा सिंपल सागा में आप ले लो इतलीन ग्लाइक और यह रहा आपके पास एथलीन ग्लाइक और एंड टाइम इसमें मिला दो टेरे फैटली एसीड मतलब कार्बुक्स्ली एस तरह से यह भी बड़ा फेमस है कई बार पुछा कि इसका मोनमर बताओ और कई पर पुछा का ट्रेल का स्ट्रक्चर बाता लोग वहीं पर कन्फिज क क्या रोगे अगर यहां से फलेट यह ゃ। यहां इस यहां ठीलियए लिया तो यहां से फलेट पॉज़ले लिया तो यहां VS अचलिना इंप पॉंच भी नहीं sakti यहां पर हम क्या करते हैं एक बड़ा इस प्रिप्र एंडिब डिसक्रस करोंगा मैं नीछे एक एक ही लगा ही टरेंगा और इसका पॉली बारिशन करोंगा नो डाउट यह बड़ाइप प्यारा सा कमपाउंड बनाएगा इसको बोलते हैं डेकरॉन या फिर टेरेलिन जोके ऐ सा दिखता है यहां पया जायका सी ik stu आगे यह डाच होका इस वाले ओस इक मोनने पॉछ इसे इंच बोलीगता है यहां पया दान जाएंगा यहहां लिंकेज इंहीं इस पहर दारों भोलिगत यह लिंकेज धान डैस बात को ठीक है ने पीस तरह से बनेगा बॉना समझ में ईसको हम बोलेंगे टेरलीन या बोल सकते हैं डेकरॉन डेर डिटेस्ट पार्ट अप पॉलिष्टर ये सब आप वान अच पॉल च्टर पॉलिष्टर ठीके इस तरन से लिप है पॉलिष्टर भी लिखते हैं बहच है दिक्कत ये सर्फ सम्त है में येस इसका उसम पोज़ावाप हेलमेट के लिए भी करते हैं अधिक है हेलमेट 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 के उपर जो गोती चीजे रब बनाने के लिए उसका भी यूज़ करते हैं चलेगा कोई डाउट कहीं पर भी ट्रांस एश्टी पेश्टन बिल्कुल साइश के अंदर जो कै ज्टेट वो क्या होता है के ट्रीश का नाम रबताओ के कैट इसका नाम बदा बच्चे जिंक-acetate-and-antimony-trioxid नाम सुना है यस सर जिंक-acetate-and-antimony-trioxid बोलो समझ में आया जिंक-acetate-and-antimony-trioxid समझ में आया कुछ येस मज़ा आ रहा है बहुत बढ़ियां आप कि यहां पर करना पड़ेगा अपने को बेकलाइट लेने के लिए आपको K पॉर्मल डियाइड मिलाना है देखो बैकलाइट आपको दिख रहा है यहां पर आर सी डबल बॉंड यह मैंने आपको आरम बैच में कराया होगा तो आपको पता ही होगा यह जो होता है ना हम बुलते हैं कि CH2O है एक्चिल में और यह CH2O जो है दो नमबर पे चार नमबर पे छे नमबर पे सब जगत तोड़-तोड़ के अटेच हो सकता है क्योंकि हर पॉइंट एक्ट्व होता है तो आपको फिनॉल के पहले यह दो नमबर पे हो सकता है इस तरह से फिर यह दो चार दोनों पे हो सकता है इस तरह से ठीक है दो नमबर फिर यह दो चार छेद पर हो सक सब पर हो सकता है तो यह तो यह हो गया तुम्हारे लिए और इसका आम क्या कर देंगे और इसका हम क्या कर देंगे पॉलिमराइजेशन खर देंगे तक देंगे पॉली मराइजेशन गर देंगे वुन है बाहली बास समझ में आई चल ज़िए पॉली में सिंक भॉल फटाफर बताऊंचर किया आएगा ज़ल्दी से को किया बच्छे किया का पॉलीमराइशन ओ मेरे भाई पॉलीमराशन किया क्या जल्दी बोलो पॉलीमराशन किया कि नहीं किया अब इसका फॉलीमराशन करेंगे न बार बार यह चीज आपस में मिलेगी इस तरह से यह क्या हैसर और हैं यही चीज़ दोबार लगां गो इस तरह से दिख रहा है मुद्थ इसका एच और इसका ओर है बार आ चला गाप की नहीं चला गया जो लिए संख्मझ में रहे हमें याइस कोई डिक्ठत है कोई डाउट है को रिखनफ पूजonly बो हई-इस पानी बाहर यहां शे पानी भाहर देखो और आपका यहां पर मजा आ जागा बढ़ी तरीख से कि यहां से यह वाले बंदे और यह वाले बंदे दोनों ऐसे जुड़ गए अब यहीं चीज आगी भी हो जाएगी फिर बहुत बढ़ियाँ पेंट में यूज होता है कहां यूज होता है bicho पेंट में यूज होता है यूज इन dispens ठीक लेकवर के फॉर में बोलते हैं मतनब लिक्वीट के रूप में जूप में यूज करते हैं कोई confusion है कहीं पर कोई doubt है कोई ऐसा लग रहा सब्सक्राइब कर दोंगा चीजे उसको पर काम की जा रही है और यह टेस्ट टॉपर्स बैच को फ्री है पुरी तरह से टेस्का प्राइज में काफी टेस्टम प्लाट मतलब प्लान कर रहे हैं ठीए बहुत बढ़ियां तरीके से पिछली बार के कंपरी में और ज्यादा आप येस कि चलेगा आगे बढ़ा जाएं येस ओके चलो आगे बढ़ते हैं बिल्दिंग ब्लॉप ये नहीं है लिमिट नहीं है करते जाओ आप क्या बोलेंगे अगर अगर मेरे पास नोव लाग यसी चीज है मान के चलो यह पॉलीमरेशन इस तरह से हो रहा है इसी के अंदर अब हमने दूसरा भी जो हमारा प्रोड़क्ट बना था ना उसको उठा लिया उसको हमने रिवर्स करके इस पर अटेच करना शुरू कर दिया देखो इस तरह से देखो इस तरह से यह बाइडिफॉल्ट च्टू बाहर जाएगा यहां पर भी किया होगा वोलो यह बाहर चला गया लो डव डाउट अब इसके निचे इसका एच और की सिंवकार का मान के चलूंड की यहां पर हमने भी चला दिया तो क्या करेंगे भाई यहां से एच वेच पानी बाहर दिखाई देरा है अच्छा यहां पर थोड़ा सा चेंजिस कर दो जरा यहां पर ऐसे गर लो इसको इस तरह से लिख आप यह सी एच टू वेच वाला एच ले लूटी के देखो अब यहां से एच दिमाग चला बच्छे यहां से एच यहां से वेच पानी बाहर अच्छा सी एच टू एच अगर यहां आगया जैसी जैसी यहां पर था इसके रिस्पेक्ट में देखो जारा यहां पर इसके रिस्पेक्ट में गया तो दो नंबर पर वेच आएच आएगा तो इसके रिस्पेक्ट में आप क्या कर बताओ कि अबर मुझे यहीं चीज को उल्टा करना है तो मैं ऐसे बोल सकता हूं कि इसके रिस्पेक्ट में चार नमर्प वेचा गया और यहां पर चार के बाद दो नमबर पर भी इसके रिस्पेट बताओ यहां पर यहां पर यहां पर यह बंदा ऐसा दिखेगा अचला गया उपर यह पहाप आज नीचे और विच के रिस्पेट पर दो नमबर पर यहां पाना जाएगा बुल समझ में आया कोई दिखकत तो आप समझ मैंने मैं क्या बताना चाहरा हो कि यह Class Lago एखर चेसों कर दो यह बन जाएगा ch2o hc बंजाएगा ओया तो यह वाला पॉपले लापा चला गया धूए टो यह पर है क्लियर है क्लियर है क्वेश पर धाउट कई पर भी किसी को भी क्यूब कहा नचीफ आच्छी बच्छी नजदाग पाना चीज मतलब अब हमको दिरे-दिरे समझ रहे कि क्या करना है तो मैं आपको दिखाता हूँ कि आंसर कैसे बनेगा नोवलेक तो आपने बना दिया अब नोवलेक के आगे क्या एड़ करेंगे बोलो तो हम बोलेंगे च्टू ओयच इसका एच इसका ओयच पानी बाहर और हमारे पास बड़ा प्यारा सांसर बनेगा च्टू और यहां से यह ऐसे जूड़ जाएंगे चार नंबर पर कौन आगया भाई चार नंबर पर ओयच आगया इसके रिस्पेक्ट में च्टू है जो आगे किसी और से अटेच्च होगा फिर यहां पर आगे भी च्टू ओएच के तुरू यह आगे बेंजीन जुड़ी आएगा यहां पर भी यह दो यह पूरा एकदम आपस में लिंकेश का एकदम जाल फैला हुआ है अगर आप चेक करेंगे ना जाके गूगल के उपर आप बोले दो बुले यहां पर क्या होगा च्टू यह इस तरह से दिख रहा है यहां पर कौन है भाई ओच है इसके रिस्पेक्ट में दोनों क्या होंगे च्टू से जुड़ी आएंगे यह भी किसी और बेंजीन से च्टू से जुड़ेगा दिस इस दा कम्प्लीट स्ट्रुक्चर आफ बेकलाइट एक्जाम में बेकलाट का स्ट्रक्चर कहीं बार mcq में आया हुआ है डिलीटेट सेलमस में तो आपको दो सल के पेपर में नहीं दीखेगा लेकिन जो इसके पहले के पेपर हुआ करते थे उसमें आपको बूला ता हाओ बेकलाट का स्ट्रू पहेचानों यहाँ पर चार नमबर पर इसके अपोजिट में आया है यहाँ पर कोई OH नहीं है बच्चे मत बोलना सान यहाँ पर CS2OH है तो दो नमबर पर जाना चाहिए नहीं यह इसके रिस्पेट में दो नमबर पर यहाँ पर भी देखो येस कोई डाउट किसी को भी कोई ऐसा है जिसको confusion लग रहा है सर उपर नीचे आजू-बाजू बनाते जाओ बस हो गया और पानी निकालते जाओ बिल्कुल सही जवाब यह बैकलाड आपके सामने रेडी है बैकलाड का यूज हम करते हैं जनली hard material बनाने के लिए जिसे switch हो ग लेखेंगे तो वहाँ पर जमीन के अंदर हम पाइब यूज करते जनली वह बैकलाड की पाइब होती है बहुत हार्ड होती प्लास्टिक के अब चलती है पहले तो लोगे क्या देते लेकिन इस प्लास्टिक के बाद बहुत फ्रिक्वेंट लीका बच्चे प्लास्टिक के भी उला दोलागी तैन ने लगता हूं चवह जाता है ती रिखें चलो अब अम बात करने वाले हैं मेलामाइं कि मेलामाइं पॉलिमर जाते हैं मेलामाइं के साथ करेगा ओर यस तислā करेगा ऐसी है प्यूछ सो यह नाइट रोजम्ट है फिर ये कार्बन गए फिर ये नाइट्रोजन इस तरह से समझ में आया और यहां पर डबल बॉंड सिंगल बॉंड का पैटन आते रहेगा जैसे आता है तो अब आप बुलेंगे कि सर जहां जहां पे बॉंड बच गया है वहां पर अटेच्ट रहेगा एनेच टू यहां पर यहां पर एनेच टू और यहां पर भी एनेच टू इस कमपॉंड का नाम याद कर लो एक दम अच्छे से इसको मेला अमाइन बोलते हैं ठीक हाड होता है कौकरीज बनाने के लिए यूज करते हैं इसमें हम मिलाने वाले हैं फॉर्मल डिहाइड क्या मिलाएंगे फॉर्मल यहां पर जैसे मैंने फॉर्मल डिहाइड मिलाया आप बुलेंगे सर यह क्या है तो यह तो भाई डिपॉल सिस्टू है यह सिस्टू ओ इसके साथ इसके साथ और इसके साथ रियेक्ट करेगा और एक इंट्रमीड बनाएगा बढ़ा बढ़ियां इंट्रमीड बनता है एच टू थाना इसका एक हैच निकाल दो और वो इसका एक हैच आगया इस Okay पास तो यह एनच के साथ क्या और बचिश्टू इंट्रमीड इंट्रमीड बोलो समझ में आया अब क्या करेंगे इसका पॉलीमराइशन कर देंगे और जैसे हम इसका पॉलीमराइशन करेंगे बोलो जैसे हमने इसका पॉलीमराइशन किया क्या होने वाला भाई क्या होने वाला है इंट्रेमेड को मैंने क्या क्या पॉलीमराशन किया तो अब यही चीज़ बार बार आपस पीछ अटेज किया उपर एटेज किया तो पुरा बेंजिन मेंजिन का पुरा जाल बन जाएगा तो हमको इतना सारा तो नहीं दिखाना है लेकिन रफली क्या दिखाना वो पता होना चाहिए दिखने अपर अगली पीच पर लेकर चल रहा हूं मैं आपको तो यह कुछ ऐसा ब यहां पर होगा चला आखना रहां पर पानि बनके बाहर चला गया इन cm2 इस और क्यूर्ध पानी बाहर चला गया अगया क्सी और कि पानी बनके बाहर चला गया इंच हसी बाहर इस दो on the पानी बाहर जाता है तो एंड टाइम पानी बाहर चला गया कोई confusion छेकर जल्दी से चेक कर यह केसारे इसारे गजाम्पल होंगे cross link Polymer के बेकलाid क्रॉस्टिंग पॉलीमर मेला माइन बढ़िया इजांपल क्रॉस्टिंग पॉलीमर का याद अखना ठीक है तो भाई इस चप्टर के काफी नजदीक आ चुके हैं ठीटका इंफर्मिशन के अगर मैं बात करो तो अदेकाता है आपके लिए बीच में कंसेप्ट है कि भाई मैक सबस्क्राइब को अब चॉन होता है है यह prefer भेट को मैक्रों मॉलिक्रों से जों हम मेक्रों मॉलिक्रों के अवरेज वेट लेते हैं उसी को हम बने मॉलिच चैनली मास फोपर शिलिमशेंर भर हमने बोलेट डिगरिशन अगar हमने आ दिगरिश क्षिल पजी कि actually कि number of monomers repeated is a degree of polymer was cut them degree of polymerization मतलब सर जैसे कि मैंने बोला कि मेरे पास एथीन है अब अगर मैं एथीन लेता हूं बार मतलब किया थी कि हम अब सब्सक्राइव दूबल बोण यह फ यह च टु ऐतीन है इसको करेंगा और ग्राम पर इसका वैल्ली आइगा ठ्झेंगो भार्रों भाल्रों 24-28 अभी इसका मैंने कर दिया पॉली अब कर दिया तो जब मैं इसका पॉलिमराइशन किया तो मुझे मिल गया CH2 सिंगल बॉन CH2 कितनी बार एंड टाइम्स कितनी बार एक दो बार नहीं एंड टाइम्स तो मान के चलो कि यह जो वैल्यू है ना यह मुझे 28000 मिली है जस्ट एक्जामपल के लिए बता रहा हूं कि भाई इस वैल्यू इस प्लव कर देगेडी ऑफ पॉल्यमराशन डीगरी ऑफ पार धिडिपी-डिपी-डिपी-डिपी-डिपी-डिपी समय माया समय माया कोई दिकत कोई doubt यह सो बो कोई कंफूजन पलो कोई डावट है किसी को भी कहीं पर भी यह सह ही समझ मारी एख यह एक्जा सब्सक्राइब करो कोई कंफ्यूजन कुछ कोश्चन लेते हैं और बचावा कंटेंट जो है कि नेक्स्ट लेक्चर में आपको बता दू रबर बचा रहे गया है रबर मतलब वालकनाशन किसको बोलते हैं बुना अगले लेक्चर में यह चेप्टर पूरी तरह से क्योंकि आपने मेहनत किये तो भाई बोलते ने कि सर एंसी को तो होना चाहिए ब्लेंक स्टेटमेंट रेडियो फटाफट करेक्ट स्टेटमेंट फॉर दी थर्मो प्लास्टिक में यह चेप्ट हें निक क प्लास्टिक है सरसत कि यह तो फरमो ने सांचे मेंड़कर उसका आकार बदल सकते हैं सब्सक्राइब यहां पर यह लिनियर या ब्रांच होता है क्रॉस लिंक वाला थर्मो सेटिंग वाला होता है समझ में आया तो राइड आंसर है इसका नंबर सी नंबर सी इस दी करेक्ट आंसर बल बोलो समझ में आ आपने बार में बताया है आवा दूबी घेला की निकर आप लोग ने येस पहली बर आवादू भी तो नहीं खेल रहे है वालों बड़ा कि सर्फ पहली बार सुन रहे हैं प्लास्टिक को गर्मा कर उसका जो बॉल बनाते थे ना वह हम रिमॉल्ड करते थे क्या करते थे प्रशन देखे विच पॉलीमर अमंग दॉवलोंग डर्ज नॉट सॉफन और हीटिंग वह कौंसा पॉली मरे जो गरम करने के बाद भी पिघलता नहीं है भाई वह कौंसी प्लास्टिक है गरम करने फिर भी पिघल नहीं रहा मेल टीनी ओर आप जल्दिस अभी मैंने बताय नहीं से ये व्येयश बिल्कुल्स इबचे मैंहेश बहुत बढ़ याँ वाई को ने बहुत पविलियन को ने बाई पल वन कर आ चलो बूलो बैकलराइट बिल्कुल सभी जवाब इस दिंग और चलेम स्यरा की धाइट वह पॉलीमर होता है जो स्विच बनाने के काम में आथा है और आप देखेंगे क्यों स्विच जो होता है जब वह जलता है चलब õ जलता है न तो खराब हो जाता है सर इतना डेंजर डेंजर कोश्चन क्यों ले रहे हो नीट वाला कोश्चन क्यों ले रहे हो सर अरे पैटन तो कहीं नहीं है यह में सीटी से मैच हो रहा है ठीक है बोलो what will be the correct answer यह भी कोश्चन मैंने आज ही कर आया था नेचरल रबर टॉपिक मैंने जब कवर किया था तो मैंने स्पेसिफाई किया था वहाँ पर कि नेचरल रबर को पॉली आईसोप्रीन बोलते है no doubt लेकिन पॉली आईसोप्रीन के अंदर भी नेचर पाया जाता है सीस और ट्रांस तो सीस वाला की ट्रांस वाला तो सर सीस वाल तो यहां पर यहां पर यह पूछा कर तो हमारे नहीं पर ऐसा पूछा जा सकता है आपके डाइब का सकता है लिए सिस 1,4 Poli-Isoprene क्या थिए जल्दी रबर इच करेक्ट आंसर सिस 1,4 पॉली आईसोप्रीन इज नेचरल रबर एकदम करेक्ट आंसर है क्या बात है या ओहो सर ये क्या किया आपने ये क्या किया सर सिधा जेह में का क्वेश्चन हम सीदी डाले बच्चे को पर इतना जुल्म क्यों क्यों हो रहा है सर हमारे उपर आपको लग रही है गलत इस ऑप्शन में से कौन सी बात गलत है जल्दी से बोल बच्चे कौन सी बात इसमें से गलत है बोलो कौन सी बात इसमें से गलत है राइट आंसर बोलो फटाफट इट इट से सिंदेजिस रिकॉयर हाई प्रेशर तो भाई आपने पढ़ा होगा कि प्रेशर का अमौन भी मैं आपको बाता दूए एक हजार से दो अधर मैंने आजी पढ़ाया कि एक हजार से दो अधर एटमस्वरिक प्रेशर चाहिए रहता है फिर इडिड़ पूर अधर ये बात तो सही है इलेक्ट्रिसीटी पास नहीं होगे बाई किसी भी प्लास्टिक मे इस शिंदेसीज रिक्वार्श डाय ओक्सीजन बिल्कुल सही जवाब हमने बोला ता इत रिक्वार्श ट्रेशस ऑफ औक्सीजन हमको फॉल्स वाला पहचानना है बच्चे तो ये ट्रेस अफ वॉक्षीन इसको चाहिए ट्रेसस ऑफ औक्सीजन या फिर परोकसाइड तो यह तीनों आंसर सः यह चौथा अन्सर गलत है इसका यूज हम बखेट और डश्मीन बनाने लिए नहीं करतें कि क्योओं हाइधेंशिटी प्वालिथीज अधनी सिटी पॉलिथीन उसको बनाने के लिए हम जोएकी इसका इसको बॉत यहां पर तोटली गलत दिया हुआ है समझे मागा सबको yes बीपोर बल्क बीपोर बकेट बड़ा वाला बकेट नहीं चलो के लासीटी का क्वेशिन भाई दूसरे शेट का क्वेश्चन हमारे आपर आ सकता है और लॉन मतलब यह कहीं कहीं क्या है एक रियो लेन माना जाता है एक रोलेन सिद्धा अंसर ज्यादा टेंशन मतलो कुछ या या नहीं रुको जाए या पर क्यों चोर पूछ यह यह यूज नहीं पूछा है यह यह उसका मोन अमर बताओ या बल्लों है तो मोन अमरी क्यूंट जीन ने बोशते आपको ठीक है एक रोलेन भी जनरली एक रोलेन यह वर्ड आपको सुने के लिए मिला होगा अल्ड़्ड है चेप्टर के अंदर एक रोलेन तीन कार्बन का लिहाइड डबल बहुत तो उसको एक रोलेन बोलते ठीक है बड़ यहां पर बोला है मोनुमरिक यूद बताओ मोनुमरिक यूदि बताओ तापको मैं बताओ यह क्लास में कराया था किस तरह से मैंने अगर आपके पास च्छ टू डबल बॉन च्छी अन इसको सर क्या बोलते है तो इसका एक और नाम है विनाहिल साइनाइड याद आया बुच बस जब इसको हम पॉली मैंशन करते थे तो हमको आंसर मिल जाता था इस तरह से इस तरह से मिलता था जिसे हम नाम देते थे भाई यह और लॉन है तो और हमको बनाने के लिए क्या लगेगा विनाहिल साइनाइड राइड आंसर इनमबर सी ठीके एक रिलीन करके एक वर्ड होता है जो कि और लॉन के साथ यूज होता है जाके टिश्बू पढ़ेंगे ना ता आपको मिलेगा एक रिलीन मैं क्यों यह वर्ड यूज कर रहा हूं ए आपर माक कर देते हैं मैं पहले वही मुझे लगा वही है ठीक है तो दुबारा रिट करके मोनमर पुछा है तो मुझे लगा कि यह गलत है एक रिलीन यह वर्ड होता है जनली क्योंकि आप पर वूल के सब्सक्राइड में इसका यूज किया जाता है समझ में आ रहा है कोई तुकत पीवीसी नहीं बच्याँ आकाश पीवीशी विल बैि पॉली विनैल कॉलराइड होता है सी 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 एल सी लैल सी लुन यह नहीं बताया अभी मैंने बताया उनकी जगह पे हम कौन सा केमिकल यूश कर सकते हैं अभी अभी ताजा ताजा मैंने पढ़ायाः अब अब अभी पढ़ाए ल यौC करतें बुन आ पटना यागी यार मेलामाइन बिल्कुल नहीं बिल्कुल जरों बिल्कुल नहीं वाली एक्रियलो नाइट्रिल सर कैसे पता चला अरे मेरे भाई अभी तो बताया मै ने कि यह जो बंदा है न और लॉन जो से बन जो अरलॉन बनाता है यह जो बन रहा है आपके पास देखो इस तरह से यह दिख रहा है यह और लॉन है जो कि उल सब्सिटूट के रूप में काम करता है चलेगा पॉली एक्रिलो नाइट्रिल क्लियर है अगला क्वेस्चन केरला क्वेस्चन लेने के लिए जिसमें जो मैंने अब तक करा दिया है तो क्वेस्चन लेते समय मुझे भी यह था कि कितना करा पाऊंगा क्या है वह बड़ा इंपॉर्टेंट था ठीक है सर आज से पढ़ए शुरू किया तो क्या मेरे साट परसें आ जाएंगे बिल्कुल आ ज गरिएंगे शिरेम एकिते हैं नयलॉन में बाकि बैकलाइट में में मिलता है तर शुूरियं में ζूर में जियरे oh कौन से दुनिया में जीरे हो यह इस ऐन यह आए बच्चीए आकाश आदित्य निज्मा तो याँ पुराणा वाला अंसर आइसा नहीं तुम बूल सकते हैं मैं पुराणा वाला आंसर बता रहा हूं कि एप्सिलों क्या प्रोलेक्टम एप्सिलों क्या प्रोलेक्टम हम किसके लिए करते हैं अभी तो पढ़ाया था आपने नाइलोन आपने किया हुआ है सीखा हुआ है तो यहाँ पर हमारा जो सेशन है एक लवे 3.0 का मैं उम्मीद करना कि आप बहुत एंज्वाएं कि होंगे आज के लेक्ट्चर में एक तो पहले बहुत साथ आपने सीखा और बहुत अच्छे-चे सब्सक्राइब नियुक्त अपसे शूरू क्या तो कितने परसेंट ना लाएंगे देखा बोड़ के बासे शुरू करने वाले भी 99 परसेंट ना सकते हैं क्योंकि सीटी जो तैंब शेंब वह होता है आपके MCQ practice के उपर content के उपर आपका content सही नहीं है आपने revision नहीं क्या practice नहीं क्या mock test नहीं दिया तो आप कितना भी पहले शुरू करो कोई मतलब नहीं है लेकिन अगर आप सारी चीजे कर रहे हो लगातार तो भी आप 99 परसेंटाइल 95 परसेंटाइल 98 परसेंटाइल ला सकते हो तो CT के लिए अगर आप अभी बैच लेते हो हमारी मैं आपको बदा दो जो बच्चे आप पर जुड़े होंगे मैं आपको बच्चे कि हमने dedicated बैच लॉंच किया हुआ है जिसका नामे टॉपर करेंगी और टॉपर्स के अंदर टॉपर्स प्रीमियम टॉपर्स प्रों है कि मदो चुका लेकिन जो प्रो वर्जी वो चालूब जिसका अमाउंट अच्छाल आंगज वहुत है टॉपर्स अगर मैं प्रूप की बात करूए जो एक्छाल अमाउंट होता है मतलब रियालिक में जो मिलना चाहिए आपको तो वो इसकी प्राइज तीना जार रुपए ठीक है तो टॉपर्स बैच जो प्रो वर्जिन है यह एक्ट्र में मिलने वाला आपको तीना जार मिल लेकिन फिलहाल बोल सकते हैं कि अभी 50% डिसकॉंट पर हमने इसको चालू किया था और वह अभी मतब एक होता है सिनॉप्स नहीं वह नहीं डिटेल इस नॉप्सिस मतब एक चप्र अथा फांसे फिलिए चाहर सिपास लेक्टर जारा है जो बच्छे सब्सक्राइब तो हमने बोर्ड में लिक्षर कम लिये थे बोर्ड मेरा पांच लिक्षर में खतम आप ज्यादा ही ले रहे तरह से ठीक है वैसा आपको दिखाए देगा हर लेक्षर में डिस्केशन होता है यह की शॉलिंग होती है और बाद में उसके ओपर डीपी जाती है तो हर एक चेप्टर पर कम तेकम दो से तीन डीपी आती है दो मिनमम डीपी रहेगी ठीक है एक डीपी में 25-20 कॉस्चन रहेंगी मतलब 40 वैसे मिल रहे है ओन एन एवरेज ठीक है फिर हर क्वेस्चन हर प्रशन में हर एक लेक्ट्ट्र में बोल सकता हूं आपको मैं कम से कम 10 से बारा एंची कुछ कर वाता हूं अगर मैं चार ही पकड़ू कि छे साथ लेक्ट्र लेकिन चारे में डिसक्रस किया मैंने तो भी चारीश को शुर्ष वाज़ा चारीश असी क्वेस्ट उसके बाद एक सेपरेट सेशन लेता हूं जिसमें पीवाई कुछ कर वाता हूं उसमें आपको 20-20 का दो सेशन होता है चारीश मतलब 120-120 क्वेशन के प्राक्टिस चार भी भाई सिर्फ टीचर कर वा रहा है अभी बच्चा जो आगे फोड़ेगा वह अलग से तो पहले तो आपको डिटेल सिनाफिस रहे हूं ठीकर तो पहला ओर एक डिटेल सिनोफिस रहा है ऐसे पाल तुमीं भी में व्रेकिशल आजाओ हम टेश मुस्क टढ़ किया ना मैं याप एंसी क्यों प्रीयमठेट रहा है ठॉपर एंसी क्यों डिसक्केशन एक चेप्टर के उपर टेस्ट यह चीज़े इस समय टॉपर पुरो के अंदर चल रही है सर एक्स्टा क्या देंगे यह तो सब लोग दे रहे हैं आज कल एक्ट्रा क्या देंगे एक्ट्रा मिलने वाला आपको जो अभी जोइन करेगा उसको मिल रहा है बोर्ड का अगर कोई बच्चा होगा तो उसको LMR मिल रहा है सर यह क्या होता है लास्ट मंत रिविजन फॉर बोर्ड एक्जाम फॉर बोर्ड एक्जाम डॉपर भी ले सकते हैं क्योंकि भाई बोर्ड का चेप्टर पुरा शॉट में अगर आपको किसी ने बता दिया तो जो पुरानी यादे रह सब्सक्राइब करेंगे लेकिन आपको वही सब चीजे एक लेक्टर में बताए जारी है पुरा स्टार्टिंग से तो LMR मिलेगा लास्ट मंत रिविजन मिलेगा यह बिल्कुल फ्री रहेगा इसी अमांट के अंदर साथ में आपको हम एक क्रैस को स्लांज करेंगे बोर्ड के बाद जो की क्रैस को से एक जिसका बाहर चार्ज करणे सर्क लेकिन आपके लिए вो क्रैस को सबील फ्रीगा बिल्कुल फ्री रहेगा तो ये बहतरी निंठी आपको यह बिल्कुल फ्री मिलने वाली है इसी के साथ यह तो चेप्टर माइस टेस्ट करें ये यह जो में ग और मॉक्तिस्ट प्लान करेंगे आपके लिए जो बाहर वालों के लिए पेमेंट लेंगे उनसे पे करना होगा लेकिन भाई आपके लिए मॉक्तिस्ट रहेगा बिल्कुल फ्री क्योंकि वो मॉक्तिस्ट की कीमत 405 की बीच में रहेगी उसके अंदर कम से कम आपको हर क्या है मतलब यह तो कहरी मचर रहा है यहां पर तो ठीक है चलेगा एक लवे में सिर्फ प्योर्ली लेक्चर रहेंगे बच्चे आकाश क्योंकि यह यूटूब क्यों पर लेक्चर हो रहा है तो हमारे हाथ बदे हुए हम बहुत सारी चीज़े इस पर नहीं कर सकते हैं तो एक लव में प्योर्ली लेक्चर रहेगा ठीक है तो प्योर्ली लेक्चर रहेगा और यह सब चीज़ा आपको मिलने वाली है मात्र वन पॉर डबलन के अमांट में मैं उम्मीद करूँ कि इस एक्स्प्रेशन के बाद आपको क्लार्टी मिलेंगे कि यार एक्जेटली को घिस डालो फोर डालो जितना कर सकते हो उतना कर डालो मिलेंगे निस ट्रैम चलो बच्चे बाए विन बाए में चलो बाए